और अब नज़र आज की अच्छी खबर पर फाजलिका के पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट में काम करने वाले का शक्स को तेड़ करोड की लोटरी लगी है सरवन सिंग नाम के ये शक्स से 17 साथ से लोटरी के टिकेट खरीद रहा था कहावत है कि उपरवाला जब देता है तो छप पर फाड़ कर देता है और ये कहावत फाजलिका के सरवन सिंग के लिए सच साबित हुई 17 साल से लोटरी खरीद रहे सरवन कुमार की आखे उस वक्त खुली की खुली रह गई जब उनके पास देर करोर रुपे की लोटरी लगने का कॉल आया पबलिक हेल्थ डिपार्टमेंट में बतोर हेड़ ड्राफ्ट्समैन काम करने वाले सरवन सिंग साल 2003 से लगातार ही लोटरी खरीद रहे हैं हर लोटरी के फेल होने के बाद उनके मन में यही आशा रहती थी कि इस बार की लोटरी उनके लिए लकी साबित होगी लंबे इंतजार के बाद आखिर कार वो दिन आया जब उनकी लोटरी लगी और वो भी डेड़ करोड की केसी एजनसी की पंजाब स्टेट होली बंपर लोटरी उनके घर त्योहार से पहले ही खुशियां लेकर आई लोटरी की खबर लगते ही परिवार में बधाई देने वालों का जमावड़ा लगने लगा परिवार को मिठाई खिला कर पडोसियों ने बधाई दी और खुशी केस पल को उनके साथ साज़ा किया विपिन शर्मा के साथ जी मीडिया कैथिल हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाए और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पीच को लाइक और शेर जरूर करें धन्यवाद